Hello friends, good morning. Friends, यहाँ पर ugc net की जो Provisional Answer key आई है, ऐसे में बहुत से क्वेश्चन आ रहे हैं जो कैंडिडेट के कि ये Provisional Answer key क्या होती है और ये Final Answer key क्या होती है। क्या जो Final Answer key आएगी वो बदल जाएगी, यानी जो अभी आंसर की आपको देखने को मिल रही है क्या उसको बदल के कोई दूसरी आंसर की आने वाली है? बहुत से इस तरीके के क्वेश्चन मेरे सामने आ रहे हैं आज। यहाँ पर देखिए डिस्प्ले ऑफ की Challenge, यहाँ पर आपको एक चीज़ दिखाई दे रही है, वो है डिस्प्ले ऑफ की Challenge, यानी कि यहाँ पर आपको अभी जो आंसर की आई है वो प्रोविजनल है। प्रोविजनल का क्या मतलब है कि आपको अगर किसी क्वेश्चन में डाउट है, अगर आपको लग रहा है कि किसी क्वेश्चन का आंसर एनटीए ने गलत बताया है, तो आप उसको करेक्ट करा सकते हो, आप Challenge कर सकते हो एनटीए को कि आप इसको करेक्ट कर लो। तो जो Provisional Answer key है उसमें से कुछ क्वेश्चंस, ये नहीं है कि पूरी की पूरी ही आंसर की चेंज हो जाएगी, कुछ क्वेश्चन मान लीजिए दो से तीन या फिर चार से पाँच क्वेश्चन अगर किसी को ऑब्जेक्शन हो सकता है तो वो चेंज हो सकते हैं, बट ज़रूरी नहीं है, क्योंकि पर क्वेश्चन यहाँ पर आपको क्लेम करने के लिए एक हज़ार रुपया भी देना पड़ता है। हालांकि अगर आपका आंसर सही होगा, अगर आपने सपोर्टेड डॉक्यूमेंट सही से लगाए होंगे तो आपको ये एक हज़ार रुपये वापस आपके अकाउंट में मिल जाएगा। तो सबसे पहले तो यहाँ पर एक हिम्मत जुटानी पड़ती है एक हज़ार रुपये पे करने के लिए। अगर एक भी क्वेश्चन को आपको Challenge करना है तो आपको एक हज़ार रुपये पे करना पड़ता है अगर आपको आंसर की को Challenge करना है। तो Provisional Answer key क्या है कि जहाँ पर आप कोई क्वेश्चन का आंसर आप एनटीए से कह के चेंज करवा सकते हो, अगर उनको लगेगा कि आपका आंसर दिया हुआ सही है तो वो बदल दिया जाएगा। ठीक है, अब बात करते हैं Final Answer key। अब जब एनटीए देखेगा कि किसी को भी इस आंसर की से कोई भी ऑब्जेक्शन नहीं है, तब वो आपकी Final Answer key को रिलीज़ करेगा। हालांकि अगर हम बात करें कि Provisional Answer key और जो Final Answer key है दोनों में कितना चेंज होता है, तो हम अगर हम बात करें तो मुश्किल से अगर हम बात करें तो एक परसेंट का ही चेंज देखने को मिलता है, बाकी निन्यानवे परसेंट आपकी Final Answer key आपकी Provisional Answer key जैसी ही होती है। निन्यानवे परसेंट, सिर्फ एक परसेंट आप कह सकते हो जो भी Challenge करेंगे, एक परसेंट या दो परसेंट, इससे ज़्यादा नहीं। ठीक है, तो Final Answer key आपकी Provisional Answer key ही होती है, लेकिन अपडेटेड होती है, जिससे कि एनटीए चेक करता है कि अगर किसी भी कैंडिडेट को ऑब्जेक्शन है तो उसको अपना ठीक करा सकता है, उसको सपोर्टेड डॉक्यूमेंट लगते हैं और वो क्वेश्चन के आंसर को चेंज कर दिया जाता है। Then फिर आती है आपकी Final Answer key। Final Answer key के बाद आपका कोई भी चेंज नहीं होता। Provisional Answer key में आप क्वेश्चन को Challenge कर सकते हो, लेकिन Final Answer key आने के बाद आप उनके क्वेश्चन या आंसर को Challenge नहीं कर सकते। ये है Final Answer key और Provisional Answer key में डिफरेंस। जिसको भी नहीं पता है प्लीज़ इसको देख लीजिए वीडियो को कि Final Answer key क्या होती है और Provisional Answer key क्या होती है।